Hello friends, welcome to ProTalent and I am Nitin Parmar. My dear students, आपकी सीबीएसई की डेट शीट आ चुकी है और आप अगर आईआईएम आईपीएम के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल मन में ये डाउट होगा कि सर शुरुआत कहाँ से करें, ठीक है। आप में से कुछ लोग बहुत सारी चीज़ों की शुरुआत कर चुके होंगे, ठीक है। हाउएवर अभी से अगर मुझे कुछ काम करना हो या मैं बहुत सारी चीज़ ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ तो मुझे कौन से एरिया पे सबसे ज़्यादा फोकस देना चाहिए। दोस्तों, कोई भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए कुछ उसके मूल मंत्र होते हैं सक्सेस पाने के। सक्सेस पाने के मूल मंत्र में होता है कि एग्जामिनेशन का नेचर क्या है, वो अगर हम पकड़ ले और वो नेचर वाली तैयारी कर ले तो मेरा ऐसा मानना है कि दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि जो आपको इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने से रोके। दोस्तों, मैं काफ़ी सालों से आई आई एम, आई पी एम और कैट के बच्चों की तैयारी करवाता हूँ, ठीक है। हर साल मैं भी खुद कैट देता हूँ, ठीक है। इस साल मैंने दिया तो मेरा 99.84 आया, ये 20वीं बार मैंने दिया, ठीक है। तो, अ, 99.84 परसेंटाइल और ऐसे मैंने बहुत सारे और स्टूडेंट्स जो 99.98 परसेंटाइल, 100 परसेंटाइल भी लेकर आए और जो आई आई एम, आई पी एम में भी गए, ठीक है। उन तरीके के बच्चों को ट्रेन करते हुए मेरे दिमाग में तो ये बिल्कुल क्लियर रहता है कि मैं मेरे बच्चों को सही चीज़ अगर बता दूंगा तो I am sure अगर बच्चे की कैपेसिटी होगी तो वो पहुंच जाएगा आई आई एम फॉर श्योर। तो दोस्तों, आज मैं आपको वही चीज़ बताने की कोशिश करूंगा कि आपको ध्यान कहाँ रखना है, कहाँ से चालू करना है और नेचर क्या है इस एग्जाम का। So that is what we are going to pick up on quantitative aptitude only. English का अलग से वीडियो बनाऊंगा जहां पे मैं डिटेल में इन सब मुद्दों के ऊपर बात करूंगा। दोस्तों, सबसे पहली चीज, आपको कुछ-कुछ चीजें पता होनी चाहिए। That is quantitative aptitude demands two third of your exam time. पूरे पेपर में 120 मिनट के पेपर में, है ना, 80 minutes are devoted for quantitative aptitude. There are two sections, one short answer type, other is MCQ based, ठीक है। ये सेक्शन काफी ट्रिकी और चैलेंजिंग रहता है। क्यों ट्रिकी और चैलेंजिंग रहता है ऐसा मैं कैसे पता, है ना। शायद वो तो कोई पर्टिकुलर एक स्टूडेंट को ट्रिकी और चैलेंजिंग लगे, अ, ऐसा नहीं है, क्योंकि कट ऑफ उसका काफी कम जाता है। If I tell you the cut off, ठीक है, अगर मैं आपके साथ कट ऑफ के बारे में मैं बात करूं तो देखिए दोस्तों, शॉर्ट आंसर टाइप में जनरल कैटेगरी में 20 मार्क्स चाहिए और एमसीक्यू में 43 चाहिए। ये सुनो, ठीक है। वापस मैं आता हूं ट्रिकी और चैलेंजिंग क्यों, क्योंकि शॉर्ट आंसर में आपको चाहिए 20 मार्क्स और एमसीक्यू की दुनिया में आपको चाहिए 43। 43 को मैं 44 मान लेता हूं, मतलब 11 क्वेश्चंस आउट ऑफ 30 क्वेश्चंस, ठीक है, और यहां पे 5 क्वेश्चंस आउट ऑफ 15 क्वेश्चंस, ठीक है, ये आपका टारगेट होगा। दोस्तों ये टारगेट करने के लिए, मतलब ये अगर मिनिमम कट ऑफ है तो पूरे इंडिया के बच्चों के लिए ये दिक्कतें हुई होगी ना, अकेले एक बच्चे के लिए या दो बच्चे का प्रॉब्लम नहीं है, सबका प्रॉब्लम है। अगर सबका प्रॉब्लम है which means examination का नेचर क्या है? एग्जामिनेशन का नेचर है कि आपको जो क्वेश्चंस दिए गए हैं सब क्वेश्चंस आपको करने नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि कौन से क्वेश्चंस आपको छोड़ने हैं। That is very crucial. समझ आया आप दोस्तों ये बात? क्योंकि अगर आपको 15 क्वेश्चन में से सिर्फ 5 ही वो क्वेश्चन है, है ना, जो मिनिमम कट ऑफ, मतलब अगर कोई अच्छा बच्चा होगा जिसने अच्छे मार्क्स लाए होगा वो करीबन 7 क्वेश्चंस कर रहा होगा, 6 कर मतलब 8 कर रहा होगा ये, या 10 करेगा, उनमें से उसके 6-7 राइट हो रहे होंगे। अगर ऐसी बात है तो उसको चुनने पड़ेंगे 15 में से वो 10 क्वेश्चन या वो 5 क्वेश्चन उसको छोड़ने पड़ेंगे कि जहां पे उसका टाइम भी जा रहा है, समय व्यतीत भी हो रहा है और उसको रिजल्ट भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल पहले दिन से ये कैपेबिलिटी आनी चाहिए, ठीक है ना दोस्तों। आप पढ़ाई के दौरान तो हर तरीके के क्वेश्चंस की तैयारी करोगे, पर धीरे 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 आप अपने अंदर एक से ये कैपेबिलिटी भांपना चालू करोगे कि मुझे क्या अच्छे से आता है और मुझे क्या अच्छे से नहीं आता है। एक टीनेजर से इतनी ज्यादा उम्मीद रखना कि वो इस तरीके के डिसीजन मेकिंग भी ले कि कौन सा क्वेश्चन छोड़े कौन सा क्वेश्चन करे, तो ये थोड़ा चैलेंजिंग हो जाता है और ये थोड़ा बेचारा बच्चे के लिए भारी हो जाता है। So mastering this types of questions demand a very cool head, strong determination and quite good aggression. On an average अगर आप दिन में 200 या 300 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाते हो, ठीक है, और जो आईआईएम आईपीएम लेवल के हैं, ठीक है, तो आप ये पक, आप ये पक्के इस लेवल पे पहुंचोगे कि जहां पे आप tricky, challenging question, time consuming questions को आप आसानी से आइडेंटिफाई कर पाओगे और छोड़ने के काबिल बनोगे। समझ आ रहा है ना दोस्तों? आपको एग्जामिनेशन माहौल के अंदर ये डिसीजन भी लेना है और रिजल्ट भी ला के देना है। सो दोस्तों आपके सामने जो सिलेबस है वो ये है। अभी मैं आपको इसका भी थोड़ा डिटेल वर्जन बताऊंगा कि एग्जाम में एग्जैक्टली कितने क्वेश्चंस पूछे गए हर एक एरिया से। Arithmetic, algebra, numbers, geometry, modern math, data interpretation and logical reasoning. तो दोस्तों सबसे पहली शुरुआत मैं कहां से करूंगा? I will start working on my tables.
I will start working on my linear equations, I will start working on my quadratic equations, ठीक है, मतलब मुझे वो आना चाहिए। उसके बाद I will pick up more questions related to logs, progression, set theory, functions, इसके ऊपर मैं ध्यान दूंगा। Then I will come to arithmetic, percentage, profit loss, work and time, time speed distance, ratios, ठीक है, उसके एप्लीकेशन, है ना, अ, अ, दिस मिक्सचर एलिगेशन, ये फंडामेंटल मैं देखूंगा। और यहाँ पे मैं फोकस करूंगा लैंग्वेज के ऊपर, है ना। यहाँ लैंग्वेज ट्रिकी होती है, यहाँ कॉन्सेप्ट ट्रिकी है अलजेब्रा के अंदर, ठीक है। Then I will start working on numbers. Numbers के अंदर मैं फोकस करूंगा remainder theorem, HCF, LCM, base system के बारे में बात करने की कोशिश करूंगा। ज्योमेट्री के अंदर मेरा फोकस रहेगा बेसिक ज्योमेट्री तो सीखूं ही सीखूं, मेरे को पहले ज्योमेट्री आनी चाहिए, मेरे को एरिया वॉल्यूम का फंडा भी आना चाहिए, और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है विच इज कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है, ये मुझे सबसे अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। और मॉडर्न मैथ के अंदर permutation, combination, probability, arithmetic progression, progression plays a very important role. आप प्रोग्रेशन को मॉडर्न मैथ में गिनो या अलजेब्रा में गिनो, कहीं भी गिनो, ये बिल्कुल काम का बन जाता है। और साथ में लॉजिकल रीजनिंग और data interpretation, that is tables, bar graph, pie chart, table खुद बनाना, उन सबके फंडामेंटल आपको अच्छे से आने चाहिए। ये सुनो। सो दोस्तों, इन नटशेल अगर मैं बोलूं तो इस साल पेपर का पैटर्न चेंज हुआ था, ठीक है। And as I mentioned earlier, it was about how many tricky questions you can identify and you can avoid. That was the most important part. So आपकी selection skill matters the most, ठीक है। ये बदलता हुआ I M I P M का एग्जाम है भैया, पुराना वाला नहीं है, है ना। जो आपको अमेज़न के ऊपर जो किताबें मिल जाती है वो पुराने ज़माने की है, है ना, वो नए अपडेट के अंदर थोड़ी बातें करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हायर मैथ, इलेवन ट्वेल्थ मैथ का इतना वेटेज नहीं था, पर आपको इतने पक्का जरूरी, ये इतनी पक्का जरूरत चीज, जरूरत की चीज ये थी कि आपको मैथ का फंडामेंटल आना चाहिए, सही है। सो दोस्तों अगर मैं आपसे बताऊं कि भैया इस एग्जाम में शॉर्ट आंसर टाइप में कौन से एरिया से कितने क्वेश्चंस आए थे, अब आप ये सोचें कि सर मेरे को ना ज्यादातर क्वेश्चंस अलजेब्रा से आए थे तो I work on algebra, I work on arithmetic, higher math मैं छोड़ दूंगा, ट्रिगो छोड़ दूंगा, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन छोड़ दूंगा, नंबर सिस्टम छोड़ दूंगा, लॉग छोड़ दूंगा। भाई समझो, You don't know क्या एल्जिब्रा के क्वेश्चन इजी थे, you don't know क्या अरिथमेटिक के क्वेश्चन इजी थे, you don't know कौन से एरिया से इजी क्वेश्चंस आते हैं। So you have to be ready with all your ammunitions, ठीक है, and as and when there is a need of a particular ammunition you use it. मतलब आप सभी सब्जेक्ट्स की तैयारी करोगे, हर टॉपिक की तैयारी करोगे, हर कंसेप्ट आपको आना चाहिए और एग्जाम के दिन कौन सा आपसे हो जाता है वहां पे ध्यान देना चाहिए। तो एल्जिब्रा के ऊपर ज्यादा क्वेश्चंस थे, वैसे भी अरिथमेटिक के ऊपर सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं, चार से पांच क्वेश्चंस ये, प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट के और दो क्वेश्चंस ऐड कर लूं, सो मिला जुला कर करीबन सात से आठ क्वेश्चंस यहां से आते हैं। हायर मैथमेटिक्स के सिर्फ दो तीन क्वेश्चंस थे, trigo, permutation combination, number system, log के एक दो एक दो सवाल थे। मैं आप लोगों को ये पूरे के पूरे क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मैं आपके साथ सॉल्व करके बताऊंगा आपको, और आपको बड़ा फायदा होगा, ठीक है। वहां से आप बहुत सारे कंसेप्ट मेरे साथ सीखेंगे, तो ये आपके लिए बड़ा फायदेकारक होगा। अगर मैं इसी चीज को एमसीक्यू वाले पार्ट में देखने जाऊं तो एमसीक्यू के अंदर आप अगर देखें तो ज्यादा वेटेज कहां था, एक बड़ा शॉकिंग एरिया आपके लिए आया था इसमें, which was LR का एक सेट आया था। बहुत सारे स्टूडेंट्स इस एलआर के सेट में फंस गए। They wasted their time, they wasted their energy and thereby they couldn't attempt more questions, ठीक है, क्योंकि ये जो 35 क्वेश्चंस थे उनमें से आपको चाहिए थे मिनिमम 11, नॉट 35, 30, ठीक है, मिनिमम 11, which means अगर आपने यहाँ पे 40 मिनटों में से आपने यहाँ पे 10-12 मिनट लगा दी तो आपके पास बची कितनी, आप उसमें से 11 क्वेश्चन थोड़ी कर पाओगे। समझ में आया ना दोस्तों? मतलब आपका सिलेक्शन का तरीका बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अरिथमेटिक इंपॉर्टेंट है, प्रोग्रेशंस इंपॉर्टेंट है, एल्जिब्रा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों एल्जिब्रा के ऊपर बिल्कुल ध्यान देना। एल्जिब्रा के अंदर आता है आपके equations, maxima minima, quadratic equation, higher order equations, ठीक है, मॉड्यूलस, ठीक है, और उसके साथ आपका इनइक्वालिटीज, फिर पावर्स, है ना, पावर्स की इनइक्वालिटीज, लॉग्स, फंक्शंस, ये सब एल्जिब्रा का पार्ट है। बिल्कुल उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। आप अगर ऐसा सोचेंगे कि मैं उसको छोड़ दूं, ठीक है, और मैं अरिथमेटिक पे ध्यान दूं, तो भाई तुम कहां, तुम ऐसे कर पाओगे क्या? तुम्हारे सामने सब नंबर है। क्लियर है, समझ में आ रहा है ना दोस्तों? ठीक है, तो मेरा मकसद है कि आपको इस मॉड्यूल, इस वीडियो के माध्यम से यह बता दूं कि तुम्हारी तैयारी हर एरिया से होगी, क्योंकि तुम्हें शायद ऐसा लगे कि सर मुझे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन तो बहुत कम यहाँ पे पूछा गया है तो मैं उसको तैयारी नहीं करूं, बिल्कुल तुम्हें ऐसा लगे, पर जब तुम एल्जेब्रा के कुछ क्वेश्चंस करने जाओगे वहां थोड़ा बहुत परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के फंडामेंटल तो चाहिए ना, तो मतलब बेसिक्स तो आना ही चाहिए। तुम बहुत भारी लेवल के क्वेश्चंस उसके शायद ना करो, आई अग्री विथ इट, मैं उस बात के साथ सहमत हो सकता हूं, पर मैं इस बात के साथ सहमत नहीं हो सकता हूं कि तुम उस टॉपिक को छुओ ही मत, ठीक है, दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल. समझ में आया दोस्तों? ग्रेट। तो दोस्तों आपको आईपी मैट में क्वांट में कहां से शुरुआत करना चाहिए वो मैंने आपको बताया। आपको ये भी बताया कि भैया हर एक सेक्शन में से क्या-क्या आता है और आपको पूरा एम्यूनेशन तैयार करके रखना है। सो दोस्तों आपके लिए वीकली और मंथली टारगेट रखना बिल्कुल ज़रूरी है। मैंने आपके लिए अलग से वीडियो बना के रखा हुआ है जहां पे मैंने आपको बताया टाइम मैनेजमेंट कैसे करना, सीबीएसई की डेट शीट आ चुकी है, आईपी मैट की तैयारी पे क्या चीज़ों का ध्यान रखा जाए, ये हम बात करते हैं आपके साथ, ठीक है। तो दोस्तों आपको रेगुलर हैबिट मेंटेन करनी है ताकि आप कल क्या करने वाले हो उसका आज प्लानिंग हो जाए, ताकि आप अपना डेली टारगेट मैनेज कर पाओ। दोस्तों ये समझना कि अगर आप अपना डेली टारगेट नहीं बन कंप्लीट कर पाते हो ना, ठीक है, तो आप ये बड़ी-बड़ी एग्जाम्स के गोल भी अचीव नहीं कर पाते हो। वही बच्चे ये एग्जाम क्लियर करते हैं जिन्होंने सोचा कि आज मैं इतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस कर दूंगा और वो उतने कर पाता है, वो बच्चे ये काम कर पाते हैं, ठीक है। So maintain a progress diary, कितना कंसेप्ट आगे बढ़ा, कितना स्पीड में आगे बढ़ा, क्या आपने जो टारगेट बना के रखा है उसके मुताबिक आप कर पा रहे हो कि नहीं, ये बिल्कुल मेंटेन करके चलो। That is what the need of the hour. समझ में आया दोस्तों? ग्रेट, ठीक है। तो ये सब चीजों के ऊपर ध्यान दीजिए और मेहनत करिए, यही हमारे हाथ में है, यही हम कर पाते हैं और इसी से हमें रिजल्ट आता है। तो दोस्तों क्या आप आईआईएम आईपीएम में बड़ा रिजल्ट लाना चाहते हैं? हाँ, आइए और ProTalent को ज्वाइन करिए। हमारी वेबसाइट पे जाइए ProTalentdigital.com और वहां पे आपको एक तगड़ा कोर्स अवेलेबल है, इस कोर्स को लीजिए और इस कोर्स के अंदर हम आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीजें डेवलप करते हैं। तो आइए और ज्वाइन करिए ProTalent को और बड़ा फायदा लीजिए इस बात का। Okay, thank you and all the best.